Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, आज यानी excretory system क्या है और उसके अंतर्गत कौन-कौन से उत्सर्जी पदार्थ आते हैं और मनुष्य के प्रमुख उत्सर्जी अंग कौन-कौन से हैं, जैसे त्वचा, फेफड़ा, आंत, यकृत, किडनी, इसका क्या काम है, इसके बारे में डिटेल में बताने वाली हूँ। वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है आपके लिए। एंड दोस्तों, यदि आप Physical Education के किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स का प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है। सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपनी प्रिपरेशन को बेहतरीन कर सकते हैं। एंड दोस्तों, हंड्रेड से ज़्यादा videos previous year MCQs questions के बनाए गए हैं, उसका प्रैक्टिस करना न भूलिएगा। तो दोस्तों चलिए जानते हैं कि उत्सर्जन तंत्र यानी excretory system क्या है। जैसा कि दोस्तों हम खाना खाते हैं, उसके बाद मुख में जाता है, वहाँ एमाइलेज हमारे भोजन को, कार्बोहाइड्रेट को माल्टोज में बदलता है और फिर उसके बाद जाता है आइसोफेगस यानी ग्रास नली के रास्ते अमाशय में। अमाशय में उसका मुलाकात होता है एशियल और पेप्सिन, रेनिन, गैस्ट्रिक लाइपेज एंजाइम से। उसी याद के पहले भाग डोडिनम में उसका मुलाकात होता है यकृत से स्रावित होने वाले पित्ताशय से निकलने वाले पित्त रस से और अग्नाशयी रस एमाइलेज, लाइपेज, ट्रिप्सिन से। इस सभी से पाचन होकर के छोटी आंत में समस्त भोज्य पदार्थों का पाचन होता है और उसका अवशोषण होता है। और सभी भोज्य पदार्थों का अवशोषण होने के बाद जो शरीर में, मानव शरीर में उपापचय क्रियाओं के बाद कुछ व्यर्थ या हानिकारक पदार्थों का शरीर के भीतर निर्माण होता है। इन पदार्थों को शरीर से बाहर करने की क्रिया ही उत्सर्जन कहलाता है। क्या कहलाता है? मानव शरीर में उपापचय यानी चयापचय क्रिया के पश्चात क्रियाओं के बाद कुछ व्यर्थ या हानिकारक पदार्थों का शरीर के भीतर निर्माण होता है। इन पदार्थों को शरीर से बाहर करने की क्रिया उत्सर्जन कहलाती है तथा ऐसे पदार्थों को उत्सर्जी पदार्थ कहते हैं। उत्सर्जी पदार्थ यानी व्यर्थ पदार्थ जो विषैले अपशिष्ट पदार्थ होते हैं, इसमें यूरिया, अमोनिया, यूरिक अम्ल आदि आते हैं। तो दोस्तों जैसा कि ये मूत्र के रूप में सभी बाहर निकलते हैं, ठीक है। तो जैसा कि हमारा यूरिन जो होता है उसका पीएच मान छः होता है और यूरिन यानी मूत्र का जो रंग पीला रंग होता है वह यूरोक्रोम के कारण होता है। और हमारे मूत्र यानी यूरिन में पंचानवे परसेंट जल, दो दशमलव सात परसेंट यूरिया, दो परसेंट लवण एंड जीरो दशमलव तीन परसेंट यूरिक अम्ल होता है। दोस्तों जानते हैं शॉर्ट में कि उत्सर्जी पदार्थ कौन कौन से होते हैं। पहला है कार्बनिक पदार्थ, इसके अंतर्गत CO2 यानी कार्बन डाइऑक्साइड आता है। इसका निष्कासन मुख्यतः फेफड़ों के द्वारा होता है। फेफड़ा सल्फर के उत्सर्जन में भी भाग लेता है। दूसरा है नाइट्रोजन युक्त पदार्थ। दोस्तों इसमें यूरिया आता है। जो हमारा अमीनो एसिड होता है वह यकृत में जाकर के उससे नाइट्रोजन अलग हो जाता है और अमोनिया बचता है, और अमोनिया को यकृत जो है यूरिया में बदल देता है, और ये यूरिया जो वृक्क यानी किडनी के माध्यम से फिल्टर हो जाता है, बाहर निकल जाता है। ठीक है।
एंड दोस्तों कुछ प्रमुख जीवों के उत्सर्जी पदार्थों के बारे में बात करूंगी। हमारे Physical Education में एनाटॉमी फिजियोलॉजी के अंतर्गत ये नहीं पूछा जाता है, बट आपके एलटी एग्जाम्स होते हैं उसमें साइंस के अंतर्गत यानी जनरल नॉलेज के अंतर्गत ये सब पूछा जा सकता है, तो आपको याद रखना जरूरी है। जैसा कि दोस्तों कुछ उत्सर्जी पदार्थ, जैसे पहला है अमोनोटेलिक। अमोनोटेलिक जो होता है यह एन एच थ्री यानी अमोनिया, जो प्राणी अमोनिया का उत्सर्जन अपने मूत्र में करते हैं वे वर्ग के प्राणी इसमें आते हैं, यानी जो शरीर से विसरण क्रिया द्वारा पानी में घुलता रहता है। जलीय जीवों में अमोनोटेलिक उत्सर्जी पदार्थ पाया जाता है, जैसे कि मछली में अधिक। दूसरा है यूरियोटेलिक, जो यूरिया का उत्सर्जन करते हैं, जैसे मूत्र का, जैसे हम मानव और मेढक, यूरिया यानी कि मूत्र में यूरिया का उत्सर्जन करने वाले जीव आते हैं, जैसे कि स्तनधारी वर्ग के, जैसे मानव और मेढक। तो अर्थात मानव में यूरियोटेलिक उत्सर्जी पदार्थ पाया जाता है। तो दोस्तों क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि मानव में कौन सा उत्सर्जी पदार्थ पाया जाता है, तो यूरियोटेलिक प्रकार का, यदि गहराई से डीपली जाकर क्वेश्चन पूछेगा तो। तीसरा है यूरिकोटेलिक, यह यूरिक एसिड का उत्सर्जन कर, करने वाले प्राणी आते हैं, जैसे कि सरीसृप तथा पक्षी वर्ग में। चौथा है ग्वानिन, जैसे मकड़ियों का मुख्य उत्सर्जी पदार्थ है ग्वानिन। ये तो हुई बात उत्सर्जी पदार्थ की। अब बात करते हैं मनुष्य के प्रमुख उत्सर्जी अंगों के बारे में, कौन कौन से अंग है जिसके माध्यम से उत्सर्जी पदार्थ हमारे शरीर से बाहर निकलते हैं। पहला है त्वचा। त्वचा जो है दोस्तों, यह वृक्क यानी किडनी के बाद त्वचा प्रमुख उत्सर्जी अंग है। सबसे प्रमुख है किडनी, उसके बाद त्वचा प्रमुख उत्सर्जी अंग है। यह पसीने के रूप में हमारे शरीर से नाइट्रोजन जनित व्यर्थ पदार्थ यूरिया, यूरिक अम्ल तथा कुछ मात्रा में लवण का उत्सर्जन करते हैं, बाहर निकालते हैं। पसीने को ड्यूल, डिल्यूट यूरिन यानी तनुमूत्र भी कहते हैं, ये ध्यान में रखिएगा, ठीक है। एंड दोस्तों दूसरा है फेफड़ा। फेफड़ा के द्वारा CO2 यानी कार्बन डाइऑक्साइड तथा सल्फर का उत्सर्जन होता है। जैसा कि दोस्तों श्वसन तंत्र के अंतर्गत मैंने बताया है कि जो कार्बन डाइऑक्साइड होता है उसका परिवहन जो है बाइकार्बोनेट, कार्बोमिनो एंड प्लाज्मा में घुलकर होता है। जैसे कि दोस्तों फेफड़ा का कार्य क्या होता है? उत्सर्जित पदार्थ क्या निकालता है? CO2 तथा सल्फर का उत्सर्जन करता है। तीसरा है आंत। आंतें जो है कुछ सल्फेट तथा फास्फेट लवण शरीर से बाहर निकालते हैं। चौथा है यकृत यानी लीवर। यह क्या करता है दोस्तों? मुख्य भूमिका अदा करता है। यह अमोनिया को, जैसे कि जो अमीनो एसिड होता है वह जब यकृत में जाता है पच करके, प्रोटीन पच करके जाता है अमोनिया एसिड में बदल करके यकृत में, तो वहां पे जाकर के वह नाइट्रो, नाइट्रोजन से अलग हो जाता है। किससे अलग हो जाता है? नाइट्रोजन से अलग हो जाता है और बचता क्या है? सिर्फ अमोनिया। अमोनिया बचता है तो वो जहर के समान होता है। उसको यकृत क्या करता है? यूरिया में बदल देता है और वह यूरिया वृक्क यानी किडनी के रास्ते बाहर निकल जाता है। ठीक है। और दोस्तों रक्त के विघटन से बने बिलिरुबिन व बिलिवर्डिन नामक उत्सर्जी पदार्थ को पित्त रस में बदलकर शरीर से बाहर पहुंचाने का, पहुंचाने में मदद करता है यकृत। पांचवा है वृक्क, जो सबसे प्रमुख उत्सर्जी अंग है। यदि यह वृक्क यानी जिसे किडनी कहा जाता है और जिसे गुर्दा भी बोला जाता है, यह नहीं होता तो यह मूत्र के रूप में व्यर्थ पदार्थ हमारे शरीर से बाहर नहीं निकल पाता। तो दोस्तों वृक्क यानी किडनी जो होता है यह सर्वप्रमुख उत्सर्जी अंग है। दोस्तों वृक्क के अंतर्गत यानी किडनी के अंतर्गत प्रत्येक किडनी में दस लाख तीस हजार नलिकाएं से मिलकर यह बना होता है, जिसे नेफ्रॉन कहते हैं। और इसी नेफ्रॉन में रक्त का शुद्धिकरण होता है, रक्त छनता है। और नेफ्रॉन जो है दोस्तों किडनी की कार्यात्मक इकाई होती है। इस किडनी का कार्य क्या होता है? इसमें नेफ्रॉन में रक्त शुद्ध होता है। जैसे कि इसका कार्य होता है यह रक्त के प्लाज्मा को छान कर इसे शुद्ध करने का काम करता है। किडनी रक्त में से अनावश्यक व्यर्थ पदार्थ को फिल्टर करके कुछ पानी के साथ यूरिन के फॉर्म में शरीर से व्यर्थ पदार्थों को बाहर निकालता है। तो दोस्तों हमने जाना कि उत्सर्जन तंत्र क्या है और उत्सर्जी पदार्थ कौन-कौन से हैं और मनुष्य के प्रमुख उत्सर्जी अंग कौन-कौन से हैं। दोस्तों जैसा कि रक्त की शुद्धिकरण की प्रक्रिया को डायलिसिस बोला जाता है, ये ध्यान में रखिएगा। ठीक है। जो वृक्क यानी किडनी में, किडनी के नेफ्रॉन में रक्त की शुद्धिकरण होता है उस प्रक्रिया को डायलिसिस बोला जाता है। और दोस्तों जब किडनी खराब हो जाती है तो इस प्रक्रिया को जारी रखने के लिए कृत्रिम विधि भी अपनाई जाती है जिसे डायलिसिस बोला जाता है।
ठीक है, डायलिसिस विधि अपनाई जाती है। तो दोस्तों आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, सभी टॉपिक्स आपको समझ में आया होगा, सभी डाउट क्लियर हुए होंगे। दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में हम बताएंगे कि वृक्क यानी किडनी की संरचना कैसी है और इसमें कैसे नेफ्रॉन द्वारा रक्त को छाना जाता है और लास्ट में कैसे यूरिन यानी मूत्र बचता है और उसका कैसे उत्सर्जन होता है फिल्टर होकर के, उसके बारे में बताऊंगी दोस्तों। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए दोस्तों। एंड दोस्तों फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।